Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम ड्रैगन किंग सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, वुलिन और गुयू मिलके उन दोनों एजिलिटी टाइप साउल मास्टर्स को खत्म कर देते हैं जीजी की हेल्प से। तो एपिसोड नंबर 88 की स्टार्टिंग होती है। वैसे झाड़ियों में होते हैं, यांग फाइंड कर लेता है Tang Wu Lin और गुयू को। यांग बोल रहा होता है कि तुम यहाँ कैसे पहुंच गए? वुलिन बोलता है मैं अभी अभी यहाँ पे आया। यांग बोल रहा होता है ठीक है मेरे को देखना, मैंने अपनी थोड़ी साउल पावर को रिकवर करना है। वो बैठ जाता है वहाँ पे। वुलिन भी ऐसे बैठा होता है और सोच रहा होता है कि अपनी साउल पावर को रिकवर कर रहा है तो मैं सराउंडिंग को थोड़ा एक्सप्लोर करता हूँ। तो अपनी ब्लू सिल्वर ग्रास को फैला देता है हर जगह पे। शान बोलती है कि सीनियर ब्रदर क्या लगता है तुम्हें कौन बनेगा क्लास प्रेसिडेंट? वो चोंगटियान बिना किसी हेजिटेशन के Tang Wu Lin का नाम ले देता है। शान बोलती है Tang Wu Lin, पर काफी ज्यादा नए स्टूडेंट उससे स्ट्रॉन्ग है, तुम्हें सच्ची में लगता है कि Tang Wu Lin के पास चांस होगा उनके अगेंस्ट में? वो चोंगटियान बोल रहा होता है कि स्ट्रेंथ ही नहीं है जो उसे जीतने में हेल्प करेगी, उसका करेक्टर भी वैसा है, उसकी चॉइसेस और जैसे वो हरकतें करता है वो ऐसा लीडर है जो मैंने कभी नहीं देखा है। शान बोलती है कि वो लीडर है स्टार्टिंग से ही, तुम बातें कुछ ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं कर रहे हो, मतलब कुछ ज़्यादा ही बढ़ा चढ़ा के नहीं बोल रहे हो। वो चोंगटियान बोलता है कि मैंने 3 साल देखा है कि वो किस तरह का इंसान है और वो किस तरह से एडवांटेजेस लेता है चीज़ों का। ऐसे तो वो हर्टलेस लगता है, लाइक मतलब कुछ फ़र्क नहीं पड़ता उसे, पर जब उसके साथी खतरे में होते हैं वो कभी भी हेजिटेट नहीं करता आगे बढ़ने के लिए, उनकी हेल्प करने के लिए। और जैसे वो सिचुएशन को देखता है, जानता है, वो लेवल उसका बहुत हाई है। जैसे वो हरकतें करता है लोग उसके साइड रहना चाहेंगे और जैसे वो कमांड करेगा वैसे उसकी सुनेंगे भी। शन बोल रही होती है कि मैं देखती हूँ और ऑब्जर्व करती हूँ, देखना चाहती हूँ कि कैसा परफॉर्मेंस ये दिखाएगा हमें। वुलिन बोलते हैं कि सभी ध्यान से कोई आ रहा है। तभी एक इंसान भाग रहा होता है जिसके पंख होते हैं। वुलिन सोच रहा होता है ये तो tiger type soul martial soul है, ये तो कुछ ज़्यादा पावरफुल होती है, किसने इसे इतने ज़्यादा चोटें पहुंचाई हैं? उसके जो पूरे वाइट पंख होते हैं वो खून से रेड हो गए होते हैं। तभी कोई इसके ऊपर अटैक करने लगा होता है अपनी ब्लैक फोक से। एक इंसान वहाँ पे खड़ा होता है जिसकी 4 साउल रिंग्स होती हैं और पर्पल होती हैं वो सारी, और एक ब्लैक शेडो उसे कवर कर रही होती है पीछे से। वुलिन बोलते हैं किस तरह की मार्शल सोल है? वो इंसान बोल रहा होता है मैं अपनी ज़िंदगी को रिस्क में लाता हूँ यहाँ पे तुमसे फाइट करने के लिए। वो अपनी साउल रिंग्स को एक्टिवेट करता है और अपना लास्ट अटैक लॉन्च करता है उस एनिमी के अगेंस्ट में, पर वो ऐसे चलाता है दर्द में और नीचे गिर जाता है। उसके विंग्स ऑलमोस्ट खत्म ही हो गए होते हैं। वो जो इंसान होता है उसका ओपोनेंट वो आता है और उसके विंग के ऊपर पैर रख देता है। वो इंसान बोल रहा होता है दूसरा कि एक मिनट रुको, हाथ क्यों नहीं मिला लेते हम, जैसी हमारी स्ट्रेंथ है हम डेफिनेटली उसका ओपोनेंट उसकी बात कंप्लीट नहीं करने देता और अपने वेपन से उसे ख़त्म कर देता है वहीं पे ही। वो ऐसे ही बोल रहा होता है कि ये कितना ज़्यादा यूजलेस है। वो अपने साथियों को बोलता है चलो चलते हैं। उसके साथी ऐसे बोल रहे होते हैं कि कैप्टन तुम कुछ औसम हो, तुम पक्का क्लास प्रेसिडेंट बनोगे। वो तीनों देख रहे होते हैं सिचुएशन को। यांग बोलता है मुझे याद आया, ये ब्राइट सिटी का इंसान है, इसका नाम जू यू चेंग है, ये कुछ ज़्यादा फेमस था ब्राइट सिटी में। ये imperial sun moon soul engineering academy का था। मैंने सुना इसका निकनेम इमोर्टल भी है, इमोर्टल जू यू चेंग। ऐसे इसके पास 4 साउल रिंग्स हैं, पर उनमें से कोई भी 1000 ईयर स्पीड साउल लेवल पे नहीं पहुंची है। बात यह है कि इसकी जो डीमन सीथ है वो कुछ ज़्यादा पावरफुल है, वो साउल मास्टर की बॉडी को खा जाती है, मतलब जो उसका वेपन होता है जो डेविल्स यूज़ करते हैं। वो बोल रहा होता है कि इसी की वजह से इसकी बॉडी इतनी ज़्यादा कमज़ोर है, इसकी हिम्मत नहीं है थाउजेंड ईयर स्पिरिट साउल के साथ फ्यूज़ होने के लिए अभी। और बात यह है कि इतनी ज़्यादा हंड्रेड ईयर साउल रिंग्स भी पाना इंप्रेसिव सिचुएशन है इसके लिए। ये स्ट्रॉन्गेस्ट स्टूडेंट ही नहीं है पंद्रह साल की कम उम्र में imperial sun moon soul engineering academy में। बात यह है कि वो अकेडमी दस हज़ार साल पुरानी है, उसकी भी हिस्ट्री। और मैंने सुना है कि पहले के टाइम पे वो शर्क अकेडमी के सेम लेवल पे थी। वुलिन सोच रहा होता है सिचुएशन से अभी लग रहा है कि इतना भी आसान नहीं होगा इमोर्टल जू यूचैंग को हराना। वुलिन बोल रहा होता है बिग ब्रदर यांग, तुम्हें क्या लगता है तुम जू यूचैंग के अटैक को झेल पाओगे? यांग बोलते हैं कि हाँ मैं थोड़े टाइम के लिए झेल सकता हूँ, अगर हम उसे फेस करेंगे तो मैं उसे रोकूंगा, उस टाइम पे गुयू अटैक करेगी डिस्टेंस से, तुम कंट्रोल करना। वुलिन बोलता है कि मेरे पास एक सजेशन है बिग ब्रदर यांग, ऐसे क्यों नहीं करते कि तुम हमारे टीम के कैप्टन बन जाओ, आप स्ट्रॉन्ग हो, एक्सपीरियंस हो, अगर हम लास्ट तक टिक सकते हैं तो तुम क्लास प्रेसिडेंट बन जाना और हम वाइस प्रेसिडेंट बन जाएंगे। यांग बोल रहा होता है ठीक है ठीक है, तुम चिंता मत करो, मैं डेफिनेटली तुम दोनों को प्रोटेक्ट करूंगा। गुयू ऐसे स्माइल कर रही होती है क्योंकि वुलिन फिर से खतरनाक चीज कर रहा है यहाँ पे। वुलिन बोलता है बिग ब्रदर यांग अब हम क्या करें? यांग बोलता है क्लास प्रेसिडेंट स्ट्रॉन्गेस्ट होता है क्लास में, तो लास्ट तक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं। वुलिन बोलता है गुयू तुम यांग के पीछे पीछे चलो। गुयू ऐसे देख रही होती है उसे गंदे तरीके से, वुलिन ऐसे हंस देता है। यांग बोल रहा होता है एक मिनट रुको। तभी आगे से एक टीम आ रही होती है, वो टीम सेवन होती है। यांग सोच रहा होता है यहाँ पे क्यों है, सिचुएशन तो खराब हो गई है। वो बोल रहा होता है हमें किसी भी तरीके से इन्हें अवॉइड करना है, पहले इंतजार करते हैं बाकी टीम्स का इन्हें वीक करने के लिए। वुलिन सोच रहा होता है कि जैसे कि यांग का फेस है, मतलब जो इसने बनाया, ओपोनेंट जरा भी आसान नहीं होगा जिसे हम हरा सकते हैं। गुई बोलती है देखो टांग वुलिन, जायान होती है उस इंसान के साथ। वुलिन बोलते हैं तो जायान है, ये तो अच्छी बात है। सेम टाइम पे जीजी भी टांग वुलिन को पीछे से फॉलो कर रहा था। जीजी हंसता हुआ बोलते हैं तो जू जायान है, ऐसा बोला जाता है, मतलब पुरानी बात है ये कि लाइफ सच्ची मुच्ची एक ड्रामे की तरह होता है, सब कुछ एक है। वुलिन बोलते हैं मैं उस लड़की को जानता हूँ, वो स्काईसी अलायंस की है, उसका नाम जू जायान है, उसके पास आइस स्टाफ मार्शल सोल है और आइस एट्रीब्यूट कंट्रोलर है वो, बाकियों को मैं नहीं जानता हूँ। यांग बोल रहा होता है मैं सिर्फ उस इंसान को जानता हूँ जो बीच में है, वो कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम कोज करेगा, उससे हम इतनी आसानी से फाइट नहीं कर सकते हैं। वो इमोर्टल जू यू चैंग से भी खतरनाक है एक तरीके से। वुलिन बोल रहा होता है कि ये डीमन सीत गाय से ज़्यादा पावरफुल है। यांग बोल रहा होता है ये अकेला पावरफुल ही नहीं है, ये तो जू यू चैंग के कंपैरिजन में मतलब कंपेयर भी नहीं कर सकते इन दोनों को। ऐसे तो ये कंट्रोल टाइप साउल मास्टर है, पर हमेशा लोगों का ग्रुप होता है इसके पीछे। ये है विंडाउ सिटी का, इसका नाम लुओ गुइजिंग है। इसके पास थ्री साउल रिंग्स है। इसकी स्पिरिचुअल पावर सबसे ज़्यादा खतरनाक क्वालिटी की है। मैंने सुना है कि ये ऑलरेडी स्पिरिट सीरियल में पहुंच गया है। और इसके अलावा ये space element type soul master है। जैसे कि इसकी एबिलिटी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसका इनर कोर्ट में एंटर करना। वुलिन सोच रहा होता है स्पेस एलिमेंट टाइप गुयू की तरह सेम ही। यांग बोल रहा होता है कि लुओ के पास एक और निकनेम है जो कि शैकलर है। दोनों शैकलर, लुओ और इमोर्टल जू टॉप जीनियसेस है हमारे जनरेशन के। और गुयू ने जिस लड़की को हराने में मेरी हेल्प की थी वो फेमस है कुछ ज़्यादा ही। उसका नाम जेंगीरान है, वो पॉइजन टाइप साउल मास्टर है। उसकी martial soul jade phosphorus snake emperor है, जिसे जेड स्नेक जेंगीरान भी बोलते हैं, मतलब लड़की का नाम। और हाँ, तुमने कॉन्टिनेंटल रैंकिंग के बारे में सुना है? वुलिन बोलता है कॉन्टिनेंटल रैंकिंग अब वो क्या चीज़ होती है? यांग बोल रहा होता है तुम्हें कॉन्टिनेंटल रैंकिंग के बारे में नहीं पता है। वो स्पेशली स्पिरिट पगोडा अरेंज करता है। जो कॉन्टिनेंटल रैंकिंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉलर लिस्ट में डिवाइड की जाती है। जो मेन होती है वो Douluo कॉन्टिनेंट रैंकिंग होती है, उसमें टॉप 100 बैटल आर्मर मास्टर्स आते हैं। काफ़ी ज़्यादा अदर रैंकिंग्स भी होती हैं जैसे blacksmith, mecha designer, maker, mechanics और एक जीनियस यूथ रैंकिंग भी होती है। जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं जीनियस यूथ रैंकिंग में एंटर करने की वो ये होती हैं कि 18 साल या फिर 18 से कम वाले नाम दे सकते हैं। उसमें उनका talent, strength, secondary profession, soul power सब कुछ असेस की जाती है। टोटल 30 स्पॉट्स होते हैं उस लिस्ट में और इन 30 स्लॉट्स में जो मेजोरिटी है वो शर्क अकेडमी के स्टूडेंट्स ही लेते हैं और उन शर्क स्टूडेंट्स में भी सात पंद्रह साल से कम उम्र के हैं। और एक्चुअली में रैंक 17 पे शैकलर लुओ है, रैंक 19 पे इमोर्टल जू यूचेंग है और रैंक 30 पे जेड स्नेक जेंगीरान है। बुलिन बोलते बिग ब्रदर यांग तुम भी स्ट्रॉन्ग हो, क्या तुम भी हो रैंकिंग के पार्ट हो? यांग बोल रहा होता है हाँ मेरा भी नाम है लिस्ट में, मैं रैंक 27 में हूँ, सभी मुझे यांग नियांज या डार्क बियर बोलते हैं। बुलिन सोच रहा होता है डार्क बियर पहले निकनेम इसे सूट करता है, ये तेज है, इसने अपनी पावर को छुपा के रखा था कब से। वैसे यांग बोल रहा होता है जो 15 साल की कम उम्र में है, जो कि जीनियस यूथ रैंकिंग की लिस्ट में है, एक पर्सन तो वो भी है जो टॉप 10 में आया था, वो पर्सन रैंक 9 पे और ऐसा लग रहा है वो हमारी क्लास में है। उसका नाम वू सीडीओ है, मतलब वो ही बोलेंगे गाइस। वो हाईएस्ट रैंक पर्सन है न्यू स्टूडेंट्स में। मैं श्योर नहीं हूँ कि कैसे हम मैं उसकी स्ट्रेंथ को कंपेयर कर सकता हूँ, पर मुझे इतना ही पता है कि वो स्टार लू सिटी की है। उसके पास 4 साउल रिंग्स हैं और वो सभी 1000 ईयर की हैं। सबसे पावरफुल है, उसे once in a century genius भी माना जाते हैं, मतलब बोलते हैं स्टार लू सिटी में। और ये पक्की बात है कि वो फर्स्ट पोजीशन तो पा ही लेगी जीनियस यूथ रैंकिंग में 18 साल से पहले पहले, और ऊपर से वो फोर्थ रैंक मैका डिजाइनर भी है, ये कुछ ज़्यादा अमेजिंग बात है। वुलन बोलते कि वो सीडीओ का भी कोई निकनेम है। यांग बोल रहा होता है उसका नाम मतलब निकनेम हेल है, उसे हेल वू सीडीओ बोलते हैं। वुलिन सोच रहा होता है अगर गुयू अपनी पूरी पावर को यूज़ करेगी तो वो पक्का लिस्ट में अपना नाम दर्ज करा ही देगी। एक खतरनाक बैटल होने वाली है यहाँ पे, ऐसा लग रहा है वो इंसान को ज़्यादा अनलकी होने वाले हैं अभी। फिर ऐसे अनाउंसमेंट होती है कि 48 स्टूडेंट्स बचे हुए हैं, जो कॉम्बैट जोन है वो अब 50% से कम हो जाएगा। यांग बोलता है क्या कॉम्बैट जोन कम हो जाएगा? जी बोलता है यहाँ पे चल क्या रहा है, मैंने तो अभी अभी छुपना बंद किया था। ऐसे कुछ हलचल होती है पूरे फॉरेस्ट में। वुलिन बोलते है गुयू मेरे हाथ को पकड़ो, टाइटली पकड़ना, छोड़ना मत। यांग बोल रहा था सिचुएशन क्या है, ये मेरे को ज़रा फील नहीं हो रही अच्छी। तभी एकदम से उनकी लोकेशन चेंज होती है, कोई टोटल 4 ग्रुप सामने आ जाते हैं उनके। जी छुपा होता है पेड़ के पीछे और सोच रहा होता है कि अब सभी एक दूसरे के सामने ही है, एकदम से इतने ज्यादा लोग कहाँ से आ गए। लुओ बोलता है ये अच्छा हुआ, हाँ अब आसानी से मैं फाइट कर सकता हूँ। वुलिन बोल रहा होता है अब हम क्या करें, क्या हम भाग गए? यांग बोलता है नहीं अच्छी अपॉर्चुनिटी है, एक मिनट रुको। वो वू की तरफ इशारा करता है और बोलता है चलो टीम अप करते हैं और लुओ के अगेंस्ट में फाइट करते हैं। वो सीटी देख रही होती है यांग की तरफ, लुओ स्माइल कर रहा होता है। वो बोल देती है ठीक है। यांग बोलता है फाइटिंग के लिए तैयार होते हैं। वो सोच रही होती है इनके साथ टीम अप करने से मैं लुओ के ग्रुप के ऊपर फोकस कर सकती हूँ। जो लुओ का साथी होता है वो बोल रहा होता है कि ये मिल रहे हैं आपस में, अब हम क्या करें। लुओ बोलता है डरने की कोई बात ही नहीं है। तभी जो एक इंसान होता है वो बोल रहा होता है कि जल्दी से लुओ को हराते हैं। तो लुओ का जो साथी होता है वो उन दोनों को ऐसे ही उड़ा देता है। वो बोल रहा होता है अगर ये मिल भी रहे हैं तो सिचुएशन ज़रा नहीं बदल रही है, खड़े रहो और फाइट करते हैं। सो गाइस ये एपिसोड इतना था। अगर आपको नेक्स्ट देखना है तो लाता हूँ मैं कुछ दिनों में, तब तक आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक पे क्लिक करो और मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं आपसे, बाय।